नमस्कार, पुनः स्वागत और अभिनंदन Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला, कक्षा 7 की संस्कृत के पुस्तक sanskrit manjusha का एकः दशः पाठ अर्थात ग्यारहवां पाठ सिंह दिलीपयोः संवादः को लेकर उपस्थित हूँ। सबसे पहले इसका वाचन करेंगे, इसके अनुवाद को देखेंगे और संपूर्ण अभ्यास कार्य एक साथ देखते हुए चलेंगे। महाराजः दिलीपः सिंहं हन्तुं धनुः आकृष्य सज्जः भवति। महाराज दिलीपः, महाराज दिलीप सिंहम हंतुम शेर को मारने के लिए धनु आकृष्ट सज्जः भवति, धनुष की प्रत्यंचा को खींचकर तैयार होते हैं। सिंह उच्चै हसन, सिंह जोर से हंसते हुए। महीपाल राजा तव श्रमः वृथा, आपकी मेहनत बेकार है। भवान माम हन्तुम समर्थः न भविष्यति। भवान आप, माम मुझे, हंतुम यानी मारने के लिए, समर्थः न समर्थ नहीं, भविष्यति हो पाएंगे, आप मुझे मारने के लिए समर्थ नहीं हो पाएंगे। दिलीप भवान कह, आप कौन हैं, किम इच्छति, क्या चाहते हैं। सिंह भगवत शंकरस्य सेवकः अहं कुंभोदरः अस्मि। भगवान शंकर का सेवक मैं कुंभोदर हूँ। अहम एताम धेनुं हनिष्यामि। अहम मैं, एताम इस, धेनुं यानी गाय को, हनिष्यामि यानी मारूंगा, मैं इस गाय को मारूंगा। दिलीप दिलीप भवान एवं कथम वदति, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं। सिंह माता पार्वती इयं देवदारुवृक्षं पुत्रवत् पालितवती। माता पार्वती ने इयं इस देवदारु वृक्ष को पुत्रवत पुत्र की तरह पालितवती पाला है। एकदा एकेन गजेन, एक बार एक हाथी के द्वारा अस्य वृक्षस्य इस वृक्ष की त्वक यानी छाल को उच्छिन्नम छील दी गई। गजस्य दुष्कृतेन माता दुखिता अभवत। हाथी के इस दुष्कृत्य के कारण माता दुखिता अभवत, माता दुखी हो गई। ततः प्रभृति तब से लेकर महादेवेन महादेव के द्वारा एतस्य इसकी रक्षणार्थम रक्षा के लिए अहम आदिश्च मुझे आदेश दिया गया। ततः प्रभृति तब से लेकर अस्याम गुहायाम स्थितो अस्मि इस गुहा में स्थित हूँ। अद्य भाग्यवशात आज भाग्यवश एषां धेनुः आगतः यह गाय आ गई है। अतएव इसलिए एताम धेनुं त्यजतु इस गाय को छोड़ दीजिए। दिलीपः कुंभोदरः, हे कुंभोदर, देवानां देवः महादेव, देवों के देव महादेव, जगतः रक्षकः, जगत के रक्षक च और परिपालकस्य और पालन करता है। परंतु इयं गुरोः धेनु, परंतु यह गुरु की गाय मया निश्चयेन रक्षणीयाः, मेरे द्वारा निश्चय ही रक्षा करने योग्य है। एतदर्थम एताम परित्यज्य, इसलिए इसको छोड़ दीजिए। माम भक्षतु, मुझे खा लीजिए। सिंह विहस्य, सिंह हंसकर, विस्तृतम साम्राज्यम, विशाल साम्राज्य, नवम यौवनम, नव यौवन, सुंदरम शरीरम च, और सुंदर शरीर, विहाय छोड़कर, किमर्थम भवान, आप क्यों, एकस्याः धेनो रक्षयी, एक गाय की रक्षा के लिए, स्व प्राणान, अपने प्राणों को, त्यक्तुमिच्छति, छोड़ना चाहते हैं या त्यागना चाहते हैं। त्यजतु मूर्खत्व, मूर्खता छोड़ो। धेनो जीवनस्य अपेक्षा, गाय के जीवन की अपेक्षा, भवताम जीवनम वरम, आपका जीवन श्रेष्ठ है। तो ही क्योंकि भवान जीवित चेत, यदि आप जीवित हैं, सर्वासां प्रजानां सम्यकं पालनं भविष्यति, तो सारी प्रजा का पालन ठीक से होगा। दिलीपः क्षतात् त्रायते, क्षत अर्थात विपत्ति या किसी प्रकार की चोट से बचाता है। इति क्षत्रियः कथ्यते, इस प्रकार क्षत्रिय कहलाता है। क्षत्रिय सन्मयः धेनु निश्चयेन रक्षणीयाः, अतः क्षत्रिय होने के कारण मेरे द्वारा यह गाय निश्चय ही रक्षा करने योग्य है। क्षत्रियत्वे नष्टे, क्षत्रियत्व के नष्ट होने पर राज्येण प्राणैव, राज्य से या प्राणों से किंचित कोई प्रयोजनम प्रयोजन नास्ति नहीं है। कहने का आशय है कि क्षत्रित्व के नष्ट होने पर राज्य से या प्राणों से कोई प्रयोजन नहीं है। अतएव मम शरीरम भक्ष्यतु, अतः मेरे शरीर को खा लीजिए। इयाम धेनु त्यजत, इस गाय को छोड़ दो। सिंह सिंह भवतु, ऐसा ही हो, स्वशरीरम समर्प्यतु, अपने शरीर को समर्पित कीजिए। यावत जब राजा सिंहस्य, राजा सिंह के पुरतः अवनत्य, सामने झुककर स्वशरीरम अपने शरीर को समर्पयति, समर्पित करता है, तावत तब सिंह अंतर्हिता भवति, सिंह अंतर्हीन हो जाता है। नंदनी धेनु, नंदनी गाय। राजन, हे राजन, मया भवान परीक्षितः, मेरे द्वारा आपकी परीक्षा ली गई है। शरणागतानां परित्राणाय, शरणागतों की रक्षा के लिए भवतः आपकी अनुपमयः अनुपम निष्ठया निष्ठा से अहम मैं नितराम प्रसन्नः बहुत प्रसन्न हूँ। अचिरमेव शीघ्र ही ते तुम्हारी कामना पूर्णा भविष्यति, कामना पूर्ण होगी। शब्दार्थाः हंतुम मारने के लिए, वृथा व्यर्थ, महीपाल राजा, पालितवती पालन की, त्वक त्वचा, उच्छिन्नम छील दिया, दुष्कृतेन दुष्टता से, रक्षणार्थम रक्षा करने के लिए, अधिष्ठः आदेशित किया गया, अस्याम गुहायाम इस गुहा में, धेनुः गाय, ममार्थम मेरे लिए, त्यजतु छोड़िए, परिपालकः पालन करने वाला, रक्षणीया बचाना चाहिए, मूर्खत्वम मूर्खता, वरम श्रेष्ठ, क्षतात् त्रायते विपत्ति अथवा चोट से बचाता है, क्षत्रियते नष्टे सति क्षत्रियता के नष्ट होने पर, कोटिशः करोड़ों, दातुम देने के लिए, प्रयोजनम उद्देश्य, इमाम धेनुम इस गाय को, अवनत्य झुककर, अंतर्हितः अंतर्ध्यान हो गया, गृहीता ली, शरणागतानाम परित्राणाय शरण में आए हुए की रक्षा के लिए, नितराम अत्यधिक, सह सिंह दिलीपयोः हनिष्यामि उच्छिन्नं दुष्कृत्य स्थितोऽस्मि परित्यज्य त्यक्तुमिच्छति जीवितेश्चेत् क्षतात् क्षत्रियत्वे अंतर्हिता। पूर्णवाक्येन उत्तरत। कुंभोदरः कस्य सेवकः आसीत्? कुंभोदरः भगवत शंकरस्य सेवकः आसीत्। माता पार्वती कं पुत्रं पुत्रवत् पालितवती? माता पार्वती देवदारुवृक्षं पुत्रवत् पालितवती। क्षतात् कः त्रायते? क्षतात् क्षत्रियः त्रायते। राजा कस्य पुरतः अवनत्य स्वशरीरं समर्पयति? राजा सिंहस्य कुंभोदरस्य पुरतः अनवरत स्वशरीरं समर्पयति। तीसरा देखिए कि निम्नलिखित पदानि निर्देशानुसार परिवर्तयत। जो पद है उसको निर्देशानुसार परिवर्तित करना है। यथा एक करके दिखाया गया है, जैसे सिंह प्रथमा एक वचन है तो इसको प्रथमा बहुवचन में परिवर्तित करना है। तो यहाँ सिंहा, बालकः, बालकाः, वानरः, वानरेण, कुंभोदरः, कुंभोदरम, गजः, गजा नाम। चौथा देखिए कि वाक्य शुद्धि कार्य, तो जो वाक्य है वो अशुद्ध है, उसको शुद्ध करना है। तो पहले काम देखिए, देवदारु वृक्षम अलग है, उसको सिर्फ एक में कर देंगे तो वो ये शुद्ध वाक्य बन जाएगा। और ख में अस्य की जगह अश्याम होना चाहिए। और ग में आवाम की जगह मया होना है। इमाम धेनु त्यजत में सिर्फ धेनु करना है, आपका वाक्य शुद्ध हो जाएगा। मंजूषातः पदानि चित्वा वाक्यानि पूरत। मंजूषा इस बक्से में जो भी पद दिए गए हैं उनको चुनकर इस रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, आ करके दिखा दिया गया है। सातवां देखिए कि अधोलिखित पदानि प्रयुज्य वाक्य रचनाम कुरुत, यानी जो पद हैं उनका प्रयोग करके वाक्य की रचना करनी है और यहाँ रचना आपको करके दिखा दिया गया है। फिर एक नए अध्याय के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।